Hello and welcome to hallroomkitchen.com. आज हम एक grand spacious 1950 square feet carpet के ह्यूज 4.5 BHK flats को कवर करने वाले हैं। इसी वीडियो में हम कंप्लीट प्रोजेक्ट डिटेल्स को डिस्कस करेंगे, साथ ही हम कवर करेंगे कंप्लीट एमिनिटीज़ को और प्राइसिंग को भी इसी वीडियो में कवर करने वाले हैं। 4.5 BHK का सैम्पल फ्लैट टूर भी हम कवर करने वाले हैं। साथ ही मैं आपको बता दूं, इन फ्लैट्स का पोजीशन आपको दिसंबर 2021 में मिल जाएगा। तो चलिए आज का ये प्रोजेक्ट रिव्यू वीडियो शुरू करते हैं। आज हम nearing possession 4.5 BHK flats in Puneville project by Farande Spaces को कवर करने वाले हैं, जो लोकेटेड है पुनावले लोकेशन पे। ये जो लोकेशन है, ये जो टाउनशिप प्रोजेक्ट है, ये सिर्फ 600 to 700 metres from highway आता है। पुणे मुंबई हाईवे से सिर्फ 600-700 मीटर्स पे आता है। एंड सेकेंडली, यहाँ से आप popular localities like Wakad, Baner, Hinjewadi आराम से 6 टू 7 मिनट्स में कवर कर सकते हो। फरांदे स्पेसेस का ये जो प्रोजेक्ट है पुणे विले, ये एक टाउनशिप प्रोजेक्ट है। It is one of the most spacious and luxurious project in Punawale. Project में टोटल 3 फेजेस में काम चल रहा है, जिसका आज हम फेज़ 1 के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। फेज़ 1 में टोटल 6 टावर्स हैं, जिसमें से 5 टावर ऑलरेडी डिलीवर हो चुके हैं, जहां पे 2 एंड 3 BHK flats थे। जो एक टावर बचा है वो 4.5 BHK flat का है, जिसका पोजीशन आपको दिसंबर 2021 में मिल जाएगा और इसी के बारे में आज हम डिस्कस करने वाले हैं। 4.5 BHK flat का जैसे मैंने कार्पेट एरिया आपको बताया 1950 स्क्वायर फीट का है, जिसके साथ आपको 2 कार पार्किंग्स भी मिल जाती है। प्रोजेक्ट की ऑलमोस्ट सारी एमिनिटीज़ ऑलरेडी डिलीवर्ड हो चुकी है, तो रेडी टू यूज़ एमिनिटीज़ भी आपको मिल जाती है। एमिनिटीज़ के बारे में आपको बताऊं तो 2 डिसेंट साइज़ के स्विमिंग पूल्स ऑलरेडी डिलीवर हो चुके हैं, एक क्लब हाउस है, जिम है, मल्टीपर्पज़ कोर्ट है, टेनिस कोर्ट है एंड जॉगिंग ट्रैक वगैरह, children's play area etcetera amenities भी आपको इस प्रोजेक्ट में ऑलरेडी दी गई है। तो चलिए क्विकली 4.5 BHK का सैम्पल फ्लैट का टूर करते हैं, उसके बाद प्राइसिंग के बारे में भी डिस्कस करेंगे। 4.5 BHK में बेसिकली आपको 2 डोर्स मिलते हैं, एक आपका ये main entrance door and second ये आपका मेड के लिए डोर है। इसके बारे में अंदर से एक्सप्लेन करूंगा, चलिए आ जाइए। 4.5 BHK flat में जैसे ही आप अंदर आते हो, कुछ इस तरीके का एंट्रेंस लॉबी स्पेस आपको मिलता है ऑफ साइज 4.9 बाय 5.6। इस एक डिसेंट स्पेस आपको मिल जाता है ताकि आप अपना शू रैक वगैरह इंस्टॉल करें। वैसे एक फ्लोर पे सिर्फ 4 ही कॉर्नर 4.5 BHK flats है, तो आप आपका जो भी एक्स्ट्रा सामान है वो आप चाहे तो बाहर की तरफ भी इंस्टॉल कर सकते हो, जैसे कि शू रैक वगैरह आप प्रॉपरली बाहर इंस्टॉल कर सकते हो। लेकिन आपको एक प्रॉपर एंट्रेंस लॉबी स्पेस भी दिया गया है, जिससे आपकी प्राइवेसी मेंटेन हो जाती है लिविंग रूम की फ्रॉम the visitors. आ जाइए। जैसे आप फ्लैट में और आगे आते हो, आपको इस तरीके का spacious living plus dining space मिल जाता है। आप क्विकली इसे चेकआउट कर लीजिए।
सिर्फ लिविंग एरिया के बारे में बताऊं तो ये जो स्पेस है इसका साइज़ है 16.6 बाय 18.9। तो ये प्रॉपर लिविंग स्पेस आपको अलग से मिल जाता है एंड लिविंग के साथ आपको कुछ इस तरीके का डाइनिंग स्पेस भी मिल जाता है। Dining space of size 9.3 by 14 का। इसमें आप प्रॉपरली 8 सीटर या 10 सीटर डाइनिंग स्पेस आराम से अरेंज कर सकते हो। आपको फ्लैट में साथ ही बालकनी भी दिया गया है, ह्यूज बालकनी है, लगभग 8 बाय 12 साइज़ का है। बालकनी का ऑप्शन आपको दो तरीके का मिलता है, एक तो आपको डाइनिंग के साथ इस तरीके की बालकनी मिलेगी एंड इफ़ यू वांट आपको लिविंग के साथ बालकनी का ऑप्शन भी मिल जाता है। आइए बालकनी को चेकआउट करते हैं। तो कुछ इस तरीके की स्पेशियस आपको balcony with tough and glass properly installed मिल जाएंगे। काफ़ी स्पेशियस बालकनी है, आप चाहे तो प्रॉपर प्लांटेशन वगैरह भी कर सकते हो बालकनी में। एंड ये स्पेस आप एक तरीके से कोजी कॉर्नर स्पेस के हिसाब से भी यूज़ कर सकते हो, वर्कआउट के लिए या योगा मेडिटेशन के लिए, या फिर आपकी मॉर्निंग टी या इवनिंग कॉफ़ीज़ के लिए भी आराम से एंजॉय कर सकते हो। आ जाइए। इस फ्लैट का एक और बेस्ट पार्ट है, डाइनिंग को लग के ही आपको किचन एरिया दिया गया है। एंड एक चीज़ आपने नोटिस की होगी, kitchen is a kind of separated from the living area. तो लिविंग एरिया से आपको पूरा किचन तो दिखाई नहीं देता है। अगर मैं किचन स्पेस की बात करूं तो 12 बाय 9 साइज़ का आपको किचन मिल जाता है, प्रॉपर एल शेप का, जिसमें आपको प्रॉपर वेंटिलेशन भी दी गई है। किचन के साथ आपको इस तरफ ड्राई बालकनी भी दी गई है। तो कुछ इस तरीके की ड्राई बालकनी आपको दी जाती है किचन के साथ, जहाँ पे आप वॉशिंग मशीन एंड आपका डिश वॉशर भी प्रॉपरली इंस्टॉल कर सकते हो। एक, एक और रूम दिया गया है डेडिकेटेडली अलग से, जिसे हम मेड रूम या सर्वेंट्स रूम कह सकते हैं। Eight by seven point three size का ये मेड्स रूम है बेसिकली। और जैसे मैंने आपको पहले बताया था, ये एक डोर है जहाँ से आपकी मेड या शेफ़ या कुक या जो, जो भी है वो यहाँ से एंटर करके, अ, यहाँ पे रह सकते हैं, या फिर किचन में कुकिंग वगैरह करके यहीं से एग्ज़िट कर सकते हैं। बेसिकली अगर आप, अ, सर्वेंट या शेफ़ या कुक नहीं रखते हैं अपने घर में, तो आप ये स्पेस को एज ए हॉबी स्पेस या फिर, उम, प्राइवेट जिम या फिर आप कह लीजिए कि एक तरीके से स्टडी रूम या work from home office station की जैसे भी बना सकते हैं।
सर्वेंट्स रूम के साथ आपको एक वॉशरूम भी इस तरफ दिया गया है, सो that आपके मेड या आपके शेफ कुक वगैरह उसे यूज़ कर सकें। सो बेसिकली puneville में आपको मेड्स या सर्वेंट्स आराम से मिल जाते हैं फॉर योर डेली नीड्स। आ जाइए, हम जैसे ही फ्लैट में और आगे चलेंगे, इस तरफ आपको कॉमन वॉशरूम दिया गया है जिसमें बेसिन बाहर की तरफ है एंड बाकी यूटिलिटीज़ अंदर की तरफ दी गई है। आप क्विकली इसे चेकआउट कर लीजिए। आई होप आपको ये फ्लैट पसंद आ रहा होगा। वैसे अभी तक अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। सेकेंडली, अगर आपको ये प्रॉपर्टी पसंद आती है और इसके बारे में आप डिस्कस करना चाहते हैं तो स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे आप हमें कांटेक्ट करिए और हम जूम कॉल प्रेजेंटेशन के थ्रू आपको सारी डिटेल्स वर्चुअली घर बैठे ही प्रोवाइड कर रहे हैं। वैसे इस फ्लैट की एक और चीज़ मुझे बहुत अच्छी लगी कि यहाँ से आगे जो है आपके चार बेडरूम एरियाज़ हैं। सो आपकी काफ़ी ज़्यादा प्राइवेसी मेंटेन हो जाती है इस पर्टिकुलर फ्लैट में। आ जाइए गेस्ट बेडरूम को हम चेकआउट करेंगे। टेन बाय ट्वेल्व साइज़ का ये गेस्ट बेडरूम इस फ्लैट में दिया गया है। आप क्विकली चेकआउट कर लीजिए। इस तरफ आपको बेडरूम नंबर वन या चिल्ड्रंस बेडरूम कह लीजिए विथ अटैच्ड मास्टर वॉशरूम भी दिया गया है। सो इसका भी साइज़ टेन बाय ट्वेल्व है, जिसके साथ आपको इस तरीके का अटैच्ड वॉशरूम मिल जाता है with glass partitions and everything. चलिए चेकआउट करते हैं ग्रैंड 4.5 BHK का ग्रैंड मास्टर बेडरूम। 10.9 बाय 16.6 साइज़ का ये ग्रैंड मास्टर बेडरूम इस फ्लैट में मिल जाता है, जहाँ पे आपको इस तरीके का एल शेप का बड़ा विंडो दिया गया है and you also get a balcony attached. आ जाइए। सो आप देख सकते हैं इस तरीके का एल शेप की बालकनी मिल जाती है। यहाँ पे आपको ओपन स्पेस है, आप प्रॉपरली यहाँ पे सिट आउट एरिया क्रिएट कर सकते हो। और इस तरफ आपको एक काइंड ऑफ स्टैंडिंग बालकनी दी गई है ताकि आप एक व्यू एंजॉय कर सको अपनी मास्टर बेडरूम से। आ जाइए, मास्टर बेडरूम के साथ अटैच्ड मास्टर वॉशरूम को भी चेकआउट करते हैं।
नाइन बाय ट्वेल्व साइज़ का आपको ग्रैंड वॉशरूम मिल जाता है, मास्टर वॉशरूम, जिसमें इस तरीके का आपका एक अलग से स्पेस है फॉर बेदिंग। यहाँ पे वॉक इन वार्डरोब की तरह आप एक वार्डरोब भी क्रिएट कर सकते हो प्रॉपरली। आप एक बार चेकआउट कर लीजिए। आ जाइए। सो चेकआउट करते हैं last bedroom of this flat, जो कि अगेन अटैच्ड वॉशरूम के साथ आता है। सो, इस बेडरूम का साइज़ बताऊं आपको तो 14.9 बाय 12.3 साइज़ का ये अगेन ग्रैंड मास्टर बेडरूम आपको मिल जाता है। आप क्विकली चेकआउट कर लीजिए। सो बेसिकली 4.5 BHK flat में आपको तीन मास्टर बेडरूम्स मिलते हैं, एक गेस्ट बेडरूम मिलता है with common washroom and servant room मिलता है, जिसके साथ अगेन एक और अटैच्ड वॉशरूम मिल जाता है। आई होप आपको ये फ्लैट काफ़ी पसंद आया होगा। आ जाइए। बेसिकली ये जो 4.5 BHK flat, flats का टावर है, ये 22 स्टोरी टावर है, जिसमें एक फ्लोर पे सिर्फ 4 कॉर्नर फ्लैट्स ही अवेलेबल है। प्राइसिंग के बारे में बताऊं तो 1.85 CR इसका ऑल इंक्लूसिव कॉस्ट है, जिसमें आपका सारी चीज़ें कवर हो गई, stamp duty, registration, GST, car parking, everything, everything is inclusive and ये प्राइस नेगोशिएबल भी है। <clears throat> सो, आपको अगर कुछ भी डिटेल्स चाहिए तो आप स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे हमें कांटेक्ट करें और हम इस चीज़ को आगे फर्दर डिस्कस करेंगे। Thanks for watching.